हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे deled 1st sem के बारे में। दोस्तों आज का हमारा जो विषय है वो है samajik_adhyan, ठीक है दोस्तों। इस चैप्टर के ऊपर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उसमें कुछ महाद्वीप के बारे में बताया हूँ, ठीक है। जो बचा हुआ महाद्वीप है उसको आज दोस्तों पढ़ना है और कुछ महासागर के बारे में भी पढ़ना है, ठीक है। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए ऐसा हेल्पफुल वीडियो बनाता रहता हूँ। तो आज का जो पॉइंट है वो है यूरोप महाद्वीप, ठीक है। इसके बारे में दोस्तों देख लेते हैं। यूरोप एक सघन जनसंख्या वाला औद्योगिक एवं विकसित महाद्वीप है। यूरोप दोस्तों कैसा एक सघन जनसंख्या वाला और औद्योगिक एवं विकसित है, ठीक है। इसका विकास हो चुका है, महाद्वीप है। क्षेत्रफल में केवल ऑस्ट्रेलिया ही यूरोप से छोटा है। अगर क्षेत्रफल दृष्टि से देखा जाए तो कौन सा ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है वह यूरोप से छोटा है क्षेत्रफल की दृष्टि से। यूरोप महाद्वीप के उत्तर में बारेंट सागर, ठीक है। जो यूरोप महाद्वीप है इसके उत्तर में दोस्तों कौन सा सागर है, वह बारेंट सागर है। पश्चिम में अटलांटिक, ठीक है। पश्चिम में कौन दोस्तों, अटलांटिक महासागर है, ठीक है। पश्चिम में कौन सा है, अटलांटिक है। उत्तर में कौन सा है, बैरेंट सागर है। और पूर्व में कौन सा है, यूराल पर्वत, ठीक है। इसके जो पूर्व साइड में कौन सा है, एक यूराल पर्वत है, ठीक है। इसकी सीमा बनाती है, ठीक है। पूर्व में यूराल पर्वत इसकी सीमाएँ जो है वही बनाती है यूराल पर्वत। यूरोप तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है। जो आपका यूरोप महाद्वीप है कहाँ से, वह तीन तरफ से किससे, जल मतलब पानी से घिरा हुआ है, इसीलिए इसको एक प्रायद्वीपीय कहा जाता है, ठीक है। जो तीन साइड से जल से घिरा हो उसको दोस्तों क्या बोलते हैं, प्रायद्वीप बोलते हैं, ठीक है। इसीलिए यूरोप को भी प्रायद्वीप की संज्ञा दी गई है। इसकी जो तट रेखा बहुत कटी छटी है, ठीक है। जो यूरोप की क्या है, तट रेखा क्या है, कटी और छटी है, ठीक है। और जिसमें इसमें और पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। इस महाद्वीप की प्रमुख पर्वत श्रेणियाँ कौन सी है, यूरोप महाद्वीप की प्रमुख जो पर्वत श्रेणियाँ हैं उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। पहला कौन सा है, पिरेनीज है। दूसरा है पेनाइल्स है। तीसरा ब्लैक फॉरेस्ट है। चौथा आल्प्स है। नेक्स्ट काकेसस है। और नेक्स्ट क्या है, वाजेस है। और नेक्स्ट है कार्पेथियन है, ठीक है। ये सब उल्लेखनीय है। किसकी दोस्तों, वो सब यूरोप महाद्वीप की पर्वत श्रेणियाँ। और देख लेते हैं यूरोप की जो सर्वोच्च चोटी कौन सी है, वह माउंट एल्ब्रूस है, ठीक है। जो यूरोप महाद्वीप की सबसे सर्वोच्च चोटी है वह माउंट एल्ब्रूस के नाम से मशहूर है, जो काकेसस पर्वतमाला में है, ठीक है। किसके दोस्तों, वह कासेस, काकेसस जो पर्वतमाला है वहीं पे सबसे जो सर्वोच्च चोटी कौन सी है, एल्ब्रूस है, ठीक है। महाद्वीप में Rhine, Volga, Don, Seine, Po, Danube आदि नदियाँ प्रवाहित हैं, ठीक है। कौन से महाद्वीप में? यूरोप महाद्वीप की ये सब जो नदियाँ हैं आदि, ये सब बहुत ही फ़ेमस है, जो राइन नदी होगी, ठीक है, और वोल्गा हो गई, डान हो गई, सीन हो गई, ठीक है, ये सब प्रमुख नदियाँ हैं। और यूरोप के बारे में देख लेते हैं, यूरोप की जो सबसे लंबी नदी कौन सी है? वोल्गा है, ठीक है। यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी वोल्गा, जबकि राइन नदी प्रमुख व्यापारिक नदी है। यूरोप नदी की जो प्रमुख व्यापारिक नदी कौन सी है? वह राइन नदी है। यूरोप की अधिकांश नदियाँ आंतरिक जलमार्ग के रूप में प्रसिद्ध है। और यूरोप की जो अधिकांश नदियाँ जो हैं किसके रूप में प्रसिद्ध हैं? आंतरिक जलमार्ग, ठीक है, अंदर से जाने वाली। और देख लेते हैं विश्व प्रसिद्ध पर्यटन व स्वास्थ्यवर्धक केंद्र स्विट्जरलैंड इसी महाद्वीप में, ठीक है, जो पूरे विश्व में पर्यटक के लिए, पर्यटन के लिए प्रसिद्ध कौन सा देश है? वो स्विट्जरलैंड है। और ये कौन से यूरोप, ये भी यूरोप महाद्वीप पे है, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट में इस महाद्वीप की प्रमुख, दोस्तों ये तो हो गया है, विश्व की आधा से अधिक जैतून इसी महाद्वीप से प्राप्त होती है, ठीक है। जो जैतून होता है उसका ऑयल बनता है, तेल बनता है, तो किस महाद्वीप पे दोस्तों? वो यूरोप महाद्वीप पे ही आधा से अधिक इसी महाद्वीप पे होती है। सत्रह सौ नवासी की औद्योगिक क्रांति के पश्चात यहाँ के लोगों ने बहुत उन्नति की, ठीक है। जब सत्रह सौ नवासी की औद्योगिक क्रांति हुई तो इस यूरोप महाद्वीप के लोगों ने बहुत उन्नति की, ठीक है। और महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं, स्कैंडिनेवियाई देश, ठीक है, कौन कौन से देश हैं? वो नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, आइसलैंड, ठीक है। और बाल्टिक देश में कौन कौन से आ जाएँगे? लाटविया, लिथुआनिया और एस्टोनिया। जो निचले देश में कौन कौन से आ जाएँगे? बेल्जियम, नीदरलैंड, लक लग्जेमबर्ग, ठीक है, लग्जेम जो बर्ग है ये भी आएगा निचले देश में। नेक्स्ट देख लेते हैं आइबेरियाई प्रायद्वीप, ठीक है, पुर्तगाल, स्पेन, फ्रांस एवं भूमध्य सागर तटवर्ती देश। अब दोस्तों हम लोग देख लेते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में।
यह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है, ठीक है। जो ऑस्ट्रेलिया क्या है वह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। विश्व में ऑस्ट्रेलिया की एक मात्र ही ऐसा देश है जो पूरे महाद्वीप पर फैला हुआ है, ठीक है। इस पूरे विश्व मतलब इस पूरे संसार में ऑस्ट्रेलिया क्या है, एकमात्र ऐसा देश है जो पूरा महाद्वीप में ही फैला हुआ है, ठीक है। इसीलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहते हैं। इसी कारण दोस्तों किसको बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया को क्या बोलते हैं, द्वीपीय महाद्वीप बोलते हैं। यह पूर्णतः दक्षिणी गोलार्ध में अवस्थित है, ठीक है। जो आपका आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कहाँ पे स्थित है, वह पूर्णतः इसका पूरा अंश पूरा भाग कहाँ है, दक्षिणी गोलार्ध में है, ठीक है। मकर रेखा साढ़े तेईस, ठीक है, डिग्री दक्षिण इसके लगभग बीच से होकर गुजरती है, ठीक है। जो मकर रेखा साढ़े तेईस अंश जो दक्षिण है वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बीचों बीच से होकर गुजरती है। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज किसने दोस्तों किया था, वह जेम्स कुक ने किया था। और कौन से सन में, 1770 में, ठीक है। और देख लेते हैं इसमें ऑस्ट्रेलिया का मरुस्थल विश्व का दूसरे सबसे बड़ा मरुस्थल, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का जो मरुस्थल वह पूरे विश्व में दूसरा स्थान है, जो पश्चिम भाग में अवस्थित है। यह दोस्तों मरुस्थल कहाँ पे, वह पश्चिम भाग में स्थित है। पूर्वी भाग में, ठीक है, ग्रेट डिवाइडिंग, ठीक है, रेंज नामक पर्वतमाला है, जो इसके पूर्वी भाग में एक पर्वतमाला है जिसका नाम क्या है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। अब दोस्तों हम लोग और देख लेते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में। माउंट कोसिस्को, ठीक है, इसकी सर्वोच्च चोटी है। जो माउंट कोसिस्को है वो इसी की सर्वोच्च चोटी है। कंगारू नामक जानवर इस महाद्वीप पर पाया जाता है, ठीक है। कौन से जानवर का नाम, कंगारू नामक जो जानवर इसी महाद्वीप पे पाया जाता है। महाद्वीप में मरे व डार्लिंग नामक नदियां बहती है। जो आपके ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है उसमें दो नदियां फेमस है, मरे व डार्लिंग, ठीक है। इस महाद्वीप के उत्तर पूर्वी भाग में महासागर, ठीक है, कौन से, ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है उसके उत्तर व पूर्वी भाग में महासागर में कौन कौन से मूंगे की चट्टानें मिलती है ना। इसके उत्तर पूर्वी भाग में जो महासागर उसमें मूंगे चट्टानें मिलती हैं। इन्हें ग्रेट बैरियर रीफ कहा जाता है। ये जो चट्टानें मिलती हैं इनको एक नाम दिया गया है, कौन सा, ग्रेट बैरियर रीफ। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे लाइन, शुष्क होने के कारण ही इस महाद्वीप को प्यासी भूमि ठीक है, का देश भी कहा जाता है, ठीक है। यहाँ की जो शुष्क होने के कारण ही इस महाद्वीप को क्या बोलते हैं, प्यासे भूमि का महादेश भी कहा जाता है। प्यासे, अगर एग्जाम पूछ लिया कि दोस्तों प्यासे भूमि का देश या महादेश किसे कहा जाता है, तो वो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को। यही कारण है कि भेड़ पालन इस महाद्वीप की प्रमुख आर्थिक क्रिया है। जो भेड़ पालन है वह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की एक क्या है, प्रमुख आर्थिक का आर्थिक क्रिया, ठीक है। विश्व की सर्वाधिक भेड़ें यही मिलती है। इस पूरे संसार में, ये इस पूरे विश्व में जो भेड़े की जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ मिलती है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में मिलती है। इस महाद्वीप में, ठीक है, देख लेते हैं कौन से, उत्सुत पानी के चश्मे एवं कुएं अवस्थित हैं, जो ग्रेट आर्टिजियन बेसिन में देखे जा सकते हैं। तो दोस्तों इस महाद्वीप में क्या है, उत्सुत पानी के चश्मे एवं कुएं भी मिलते हैं, जो ग्रेट क्या बोलते हैं, आर्टिजियन बेसिन में देखे जा सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कौन सा, अंटार्कटिका महाद्वीप। इसके बारे में दोस्तों कुछ लाइनें हैं, पहले देख लेते हैं। यह महाद्वीप कहाँ है दोस्तों, दक्षिण गोलार्ध में, ठीक है। यह दक्षिण गोलार्ध में जो गोलार्ध है, ठीक है, गोलार्ध में ध्रुवों के आसपास स्थित है, ठीक है। दक्षिण गोलार्ध में गोलार्ध के आसपास जो ध्रुव है वहीं पे स्थित है। यह अंटार्कटिक वृत्त के दक्षिण में है, ठीक है। जो अंटार्कटिक जो वृत्त है उसी के दक्षिण में अवस्थित है। यह भाग वर्ष भर बर्फ की मोटी मोटी चादरों से ढका रहता है, ठीक है। ये जो भाग है क्या होता है, पूरे वर्ष भर जो मोटी मोटी बर्फ की चादरें हैं उसी से ढका दिखाई देता है। यही कारण है कि यहाँ दोस्तों, यही कारण है कि यह महाद्वीप निर्जन है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जीवन असंभव है, मतलब मुश्किल है। इस महाद्वीप पर विभिन्न देशों द्वारा शोध केंद्र स्थापित किए गए हैं। इस महाद्वीप पर क्या है, जो विभिन्न देश हैं उसके जो शोध केंद्र हैं इसी महाद्वीप पर स्थित हैं। और इसमें दोस्तों भारत का भी शोध केंद्र है, चलिए उसके बारे में देख लेते हैं। भारत के जो शोध केंद्र हैं वह दक्षिण गंगोत्री, मैत्री तथा भारती स्थापित किए गए हैं, ठीक है। कौन कौन से, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री तथा भारती स्थापित किए गए हैं। ये सब क्या है दोस्तों, शोध केंद्र हैं। इस महाद्वीप पर एक ज्वालामुखी पर्वत शिखर, ठीक है, कौन से, इसी महाद्वीप पे कौन सा है, ज्वालामुखी पर्वत शिखर है, जिसे आप माउंट इरेबस, ठीक है, आप किसके नाम से जानते हैं, माउंट इरेबस के नाम से संबोधन या संबोधित किया गया है या प्राप्त है। इसी बर्फीले महाद्वीप को चारों ओर से घेरे हैं, ठीक है। ये जो इसी बर्फीले जो महाद्वीप है उसको क्या है, चारों ओर से ये घेरा हुआ है।
नेक्स्ट देख लेते हैं कौन कौन घेरा हुआ, कौन घेरा है? दक्षिण महाद्वीप, ठीक है, या महासागर, सॉरी दोस्तों दक्षिण महासागर। अंटार्कटिका का अधिकांश भूभाग बंजर तथा ठंडा मरुस्थल, ठीक है। इस महाद्वीप का अधिकांश भूभाग कैसा दोस्तों? बंजर है तथा ठंडा मरुस्थल है। पेंगुइन समुद्री पक्षी तथा झील यहाँ बड़ी संख्या में है, ठीक है। कौन से पक्षी दोस्तों? वह पेंगुइन जो पक्षी है वो इसी समुद्र द्वीप पे है, ठीक है, मतलब इसी महाद्वीप पे है। और दोस्तों यहाँ की जो झील है वो बड़ी संख्या में यहाँ पर बहुत सारी झीलें हैं। सागरों में हवेल भी पाई जाती है। इस सागर में दोस्तों हवेल जो एक फिश का नाम है वो भी पाई जाती है। क्रिल नाम, ठीक है, क्रिल नाम छोटी मछली यहाँ बहुतायत मिलती है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा मिलती है। अब दोस्तों आपका महाद्वीप कंप्लीट होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे महासागर के बारे में कुछ बेसिक जानकारी। महासागर विशाल जलराशि के भंडार है, ठीक है। महासागर क्या है? जो विशाल जलराशि उसी के भंडार है जो पृथ्वी के अधिकतर भाग घेरे हुए हैं। मतलब जो पृथ्वी उसका अधिकतर भाग कौन घेरा हुआ है? आपका महासागर घेरा हुआ है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले समस्त जल का संतानवे परसेंट भाग महासागरों में पाया जाता है। इस संसार में या इस पृथ्वी में जितना जल है, ठीक है, उसका 97 परसेंट महासागरों में ही पाया जाता है। सागरों व महासागरों का जल खारा होता है, ठीक है, मतलब पीने योग्य नहीं होता है। और शेष जो आपका तीन परसेंट है वो मीठा जल है, ठीक है, जो धरातल पर हिम और बर्फ के रूप में, ठीक है, जो तीन परसेंट है वो क्या है? धरातल पर हिम और बर्फ के रूप में झीलों, नदियों व अन्य जलाशयों में विद्यमान है, ठीक है। जो तीन परसेंट जो बचा हुआ जल है वह हिम हिम और बर्फ के रूप में, ठीक है, झील हुआ या नदी हुआ या अन्य जो जलाशय हुए उसी के रूप में विद्यमान है। महासागरीय जल के, ठीक है, खारेपन का मापन प्रति हजार में किया जाता है, ठीक है। जो महासागर का जल है, जो खारापन है, उसका मापन करने के लिए प्रति हजार में किया जाता है। महासागरीय जल की औसत लवणता कितनी दोस्तों? पैंतीस परसेंट है, ठीक है। तो इसका तात्पर्य देख लेते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि एक हज़ार ग्राम में, ठीक है, एक हज़ार ग्राम मतलब एक किलो होता है ना, एक हज़ार ग्राम महासागरीय जल में घुले लवण की मात्रा पैंतीस ग्राम है। मतलब एक हज़ार ग्राम में कितना दोस्तों? वह पैंतीस ग्राम है। धरातल पर महासागरों की संख्या कितनी दोस्तों? पाँच है, ठीक है, लेकिन मुख्य रूप से हम लोग चार पढ़ते हैं। प्रशांत महासागर है, अटलांटिक महासागर है, हिंद महासागर और आर्कटिक महासागर है, ठीक है, और दक्षिणी महासागर भी है।
तो पारी पर हम लोग सबके बारे में देखेंगे। प्रशांत महासागर, समस्त महासागरों में यह महासागर सर्वाधिक क्षेत्रफल धारण करता है। मतलब जो चार या पांच जो फेमस महासागर है उसमें सबसे जो क्षेत्रफल है सबसे बड़ा है कौन सा है, वो प्रशांत महासागर है। यह पृथ्वी के धरातल का लगभग एक तिहाई भाग ढका हुआ है, ठीक है। ये जो पृथ्वी का है उसका लगभग मान लीजिए उसको सौ परसेंट मानेंगे तो तैंतीस से एक बटा तीन भाग जो क्या है वो आपका प्रशांत महासागर ही घेरा हुआ है, ठीक है। इसका क्षेत्रफल सभी स्थलों के संयुक्त क्षेत्रफलों से भी अधिक है, ठीक है। जो इसका जो क्षेत्रफल है जो सभी स्थल पूरे इस पृथ्वी में है उससे भी अधिक है। आकृति की दृष्टिकोण से यह लगभग त्रिभुजाकार प्रतीत होता है, ठीक है। अगर आकृति की दृष्टि से देखा जाए तो वह त्रिभुज के आकार के रूप में प्रदर्शित होता है या प्रतीत होता है। इसका शीर्ष उत्तर में बेरिंग जल संधि पर है, ठीक है। इसका जो शीर्ष क्या है उत्तर में बेरिंग जल संधि पर है। महासागर के पूर्वी भाग में, ठीक है, जो महासागर उसके पूर्वी भाग में उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। जो इस ये जो महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर, इसके पूर्वी भाग में और उत्तरी तथा दक्षिणी भाग में कौन सा अमेरिका महाद्वीप है, ठीक है। तथा पश्चिम में एशिया महाद्वीप तथा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, ठीक है। पश्चिम में कौन कौन से हैं, एशिया तथा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है की श्रृंखला। दक्षिण में कौन से, अंटार्कटिका महाद्वीप स्थित है। इसी इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है जो प्रशांत महासागर है वो बहुत ही बड़ा है, ठीक है। इसका हम लोग क्षेत्रफल भी आगे देखेंगे। प्रशांत महासागर की गहराई अन्य सभी महासागरों की तुलना में सर्वाधिक है, ठीक है। जो प्रशांत महासागर का क्षेत्रफल तो बड़ा है ही है, लेकिन इसको जो गहराई भी है वह अन्य महासागरों की तुलना में मतलब सर्वाधिक है, ज़्यादा है। इस महासागर की सबसे गहरा गर्त, ठीक है, जो बहुत फेमस है, कौन सा है, मैरियाना गर्त है, ठीक है। किस महाद्वीप की, प्रशांत महाद्वीप की जो सबसे गहरा गर्त कौन सा है, वह मैरियाना गर्त है, जिसकी दोस्तों गहराई कितनी है, ग्यारह किलोमीटर, ठीक है। यदि एवरेस्ट पर्वत को इस गर्त में डुबो दिया जाए तो यह पूरी तरह से डूब जाएगा। जो आपका जो एवरेस्ट पर्वत पूरे विश्व में सबसे बड़ा पर्वत है, अगर इसको भी इस प्रशांत महासागर में अगर डुबाया जाए तो यह पूरी तरह से उसी में ही समा जाएगा, मतलब डूब जाएगा। कौन सा, प्रशांत महासागर में, ठीक है। अब हम लोग तो महासागर देख लें, इसका क्षेत्रफल देख लेते हैं। क्षेत्रफल दोस्तों पहले ही दे दिया करोड़ वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। तो प्रशांत महासागर कितना क्षेत्रफल है, सोलह दशमलव पाँच करोड़ वर्ग किलोमीटर। सेकेंड अटलांटिक महासागर, इसका है आठ दशमलव दो करोड़ वर्ग किलोमीटर। हिंद महासागर का है सात दशमलव तीन, आर्कटिक महासागर का एक दशमलव चार, जो आपका दक्षिणी महासागर है उसका ज़ीरो दशमलव दो ज़ीरो, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर बारे में हो गया। इसे अंध या अंधा महासागर के नाम से भी संबोधित किया जाता है। किसको दोस्तों? अटलांटिक महासागर को। यह आकार में प्रशांत महासागर का लगभग आधा क्षेत्रफल धारण करता है, ठीक है। अगर आकार में इसका देखा जाए तो जो आपका प्रशांत महासागर उसका कितना दोस्तों? लगभग आधा क्षेत्रफल धारण करता है। यह समस्त संसार के लगभग छठे भाग में विस्तृत है, ठीक है। जो समस्त संसार में देखा जाए तो कितना दोस्तों? छठे भाग में यह विस्तृत है। आकृति की दृष्टि से इस महासागर की मुख्य विशेषता इसके अंग्रेजी के अक्षर यस से मिलती है, ठीक। इसके आकृति के दृष्टि से देखा जाए तो इस आकार का है दोस्तों ये, और ये अंग्रेजी के जो अक्षर हैं वो यस से मिलती जुलती है। महासागर के पश्चिम भाग में, ठीक है, ये जो कौन सा अटलांटिक महासागर है इसके पश्चिम भाग में उत्तर व दक्षिण अमेरिका, ठीक है, किसके दोस्तों? महासागर के पश्चिम भाग में उत्तर व दक्षिण अमेरिका और पूर्व में यूरोप व अफ्रीका महाद्वीप इसकी प्राकृतिक सीमाएं बनाते हैं। मतलब कि जो ये महासागर इसके जो आपके पश्चिम भाग में क्या है, उत्तर और जो उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका है इसी पे है, ठीक है। और जो पूर्व में कौन सा है, यूरोप है और अश, और आप, आपका अफ्रीका महाद्वीप है। दक्षिणी या दक्षिण में यह खुला हुआ है, ठीक है, दक्षिण साइड में क्या यह खुला हुआ है और अंटार्कटिका एक विस्तृत है, ठीक है। और देख लेते हैं जो अंटार्कटिका है वहाँ तक ये पूरा विस्तृत है आपका। उत्तर में ग्रीनलैंड, आइसलैंड तथा अन्य छोटे-छोटे द्वीपों से घिरा हुआ है, ठीक है। उत्तर में यह ग्रीनलैंड जो कि बहुत बड़ा महाद्वीप है, शायद विश्व में सबसे बड़ा जो द्वीप है वो कौन सा है, ग्रीनलैंड है। आइसलैंड तथा अन्य जो छोटे-छोटे द्वीप से घिरा हुआ है। महासागर के लगभग बीचों बीच बहुत लंबा कटक पाया जाता है, ठीक है। जो महासागर उसके बीचों बीच क्या पाया जाता है, बहुत लंबा कटक पाया जाता है। इसे क्या बोलते हैं, मध्य अटलांटिक कटक कहा जाता है। महासागर के आंतरिक भाग में टेलीग्राफ पठार, ठीक है, जो महा ये जो महासागर इसके जो आंतरिक भाग में उसमें क्या है, टेलीग्राफ पठार है, बरमूडा, डॉल्फिन कटक, चैलेंजर कटक प्रमुख रूप से विस्तृत हैं, ठीक है। इसके जो आपके आंतरिक भाग में कौन कौन सा है, टेलीग्राफ पठार है, बरमूडा है, डॉल्फिन कटक है, चैलेंजर कटक है, प्रमुख रूप से ये सब विस्तृत हैं। इस महाद्वीप में मछलियाँ पकड़ने के बड़े बड़े स्थल, ठीक है, इस महाद्वीप की जो मछलियाँ पकड़ने क्या है बड़े बड़े स्थल, उस स्थल का नाम देख लेते हैं। ग्रैंड बैंक, जॉर्ज बैंक भी स्थित है। कौन कौन से? ग्रैंड बैंक और जॉर्ज बैंक मछलियाँ पकड़ने के ये सब बड़े बड़े स्थल हैं। समुद्र के छिछले जल के क्षेत्र का बैंक कहता है, ठीक है, जो समुद्र उसके जो छिछले जल के क्षेत्र को क्या बोलते हैं? बैंक। अब दोस्तों हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट देख लेते हैं हिंद महासागर। संसार का एकमात्र महासागर है जिसका नामकरण किसी देश के नाम से हो, ठीक है। जो हिंद महासागर है वो एक ऐसा महासागर है जिसका क्या है, नामकरण किसी देश पर हुआ है, ठीक है। मतलब हिंद मतलब हिंदुस्तान होगा। इस महासागर का कुल क्षेत्रफल कितना दशमलव सात दशमलव तीन करोड़ वर्ग किलोमीटर है। यह महासागर अन्य महासागरों की भांति उत्तर में खुली नहीं है, ठीक है। ये जो महासागर है वो अन्य महासागरों की भांति क्या है, उत्तर में खुली नहीं है। यही कारण है कि इसे अर्ध महासागर माना जा सकता है, ठीक है। इसे कि, किसको दोस्तों, हिंद महासागर को अर्ध महासागर के नाम से जाना जा सकता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यह जो महासागर है अन्य महासागरों की भांति उत्तर में खुली नहीं है या खुला नहीं है। यह महासागर उत्तर में अधिक कटा छटा प्रतीत होता है, ठीक है। ये जो महासागर क्या है, उत्तर में अधिक कटा और छटा प्रतीत होता है। इसके जो पश्चिमी भाग में अफ्रीका तथा पूरब में इंडोनेशिया की द्वीपीय श्रृंखलाएं विस्तृत है, ठीक है। जो हिंद महासागर के पश्चिम भाग में कौन सा है, अफ्रीका, तथा जो पूरब भाग में क्या है, इंडोनेशिया की जो द्वीपीय श्रृंखलाएं हैं पूरा विस्तृत हैं। दक्षिण में यह अंटार्कटिका महाद्वीप तक विस्तृत है, ठीक है। अगर दक्षिण साइड में देखा जाए तो अंटार्कटिका जो महाद्वीप है उसी पूरा उस साइड पर विस्तृत रूप से है। और देख लेते हैं इसकी औसत गहराई लगभग चार हजार मीटर, ठीक है। कौन से हिंद महासागर की जो औसत गहराई है लगभग कितना, चार हजार मीटर है। इस महाद्वीप का सबसे गहरा गर्त कौन सा है, सुंदा गर्त है, ठीक है। किसके, हिंद महासागर का जो सबसे गहरा गर्त है वह सुंडा गर्त है, जो इंडोनेशिया के जावा द्वीप के दक्षिण में अवस्थित है। मतलब किसके दोस्तों, जो इंडोनेशिया देश उसके जावा द्वीप के दक्षिण में स्थित है। कौन सा, सुंदा गर्त। महासागर के नितल पर, ठीक है, जो महासागर उसके नितल पर चागोस कटक सेंट पाल कटक, सेशेल्स कटक, सोकोत्रा प्रमुख रूप से विस्तृत है। और हम लोग देखेंगे नेक्स्ट आर्कटिक महासागर। संपूर्ण रूप में उत्तरी गोलार्ध में ध्रुवों क्षेत्र के आसपास लगभग एक दशमलव चार करोड़ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में विस्तृत है। कौन सा दोस्तों? ये आपका आर्कटिक महासागर है, वह संपूर्ण रूप से, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध जो ध्रुव हैं वही के आसपास लगभग एक दशमलव चार करोड़ वर्ग किलोमीटर जो क्षेत्र है उसी में दोस्तों ये फैला हुआ है, मतलब विस्तृत है। उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल के समय यह महासागर बर्फ के रूप में जम जाता है, ठीक है। जब कौन सा जो उत्तरी गोलार्ध में है, इसलिए दोस्तों जब शीतकाल का समय होता है तो यह यह महासागर क्या करता है, पूरे बर्फ रूप में जम जाता है। आर्कटिक महासागर में विश्व का सबसे चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट पाया जाता है, ठीक है। ये जो आर्कटिक महासागर है इस इसी में दोस्तों क्या पता है, विश्व का सबसे चौड़ा महाद्वीपीय, विश्व का जो सबसे चौड़ा महाद्वीपीय है वो कौन सा है, मग्न तट इसी पर पाया जाता है, ठीक है। दोस्तों ये वीडियो मेरा यहीं पे कंप्लीट होता है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल पर नहीं आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।